लेकर हेल्थ केर तक एकोनमी को नई गती से लेकर न्यू इंडिया के निर्मार तक सबका ध्यान इस बजेट में रखा गया है। साथियों हमारी सरकार की योजनाओं ने देश के हर व्यक्ति के जीवन पर सकारात्मक प्रभाव डाला है। आईशमान भारत योजना का लाब पचास करोड गरीबों को मिलना सुनिस्टित हुआ है। प्रदानमंत्री जीवन जोती योजना और सुरक्षा भीमा योजना का लाब 21 करोड गरीबों को मिल रहा है। स्वच्छ भारत मिशन का लाब नव करोड से जादा परिवारों को हुआ है उज्वला योजना के तहट छे करोड से जादा परिवारों को मुप्त गैस कनेक्शन मिला है प्रधानमंत्री आवास योजना की वेजर से डेड़ करोड परिवारों को उनके अपने पक्के घर मिले हैं अब इस बजेट में बारा करोड से जादा किसानों को तीन करोड से जादा मर्द्यम बर्क के टेक्सपेर परिवारों को और तीस चालीस करोड स्रमिकों को सीधा लाब मिलना तै हुआ है साथियों सरकार के प्रयासों से आज देश में गरीबी रेकॉर्ड गती से कम हो रही है लाखों करोडों लोग गरीबी को परास करके नियो मिडल क्लास मिडल क्लास में प्रवेश कर रहे हैं देश का ये बहुत बड़ा वर्ग आज अपने सपने साकार करने में और साथ साथ देश के विकास को गती देने में जुटा हुआ है ऐसे समय में इस बढ़ते मिडल क्लास की आशा आकांशाओं को कुछ कर दिखाने के जजबे को हौसला मिले उसको सपोर्ट मिले इसके लिए सरकार ने अपनी प्रतिबदता दिखाई है मैं देश के मिडल क्लास सेलरीड मिलल क्लास को इंकम ट्रैक्स दरों में मिली छूट के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ यह मद्यवर्ग और उच्चम मद्यवर्ग की उधारता ही है उनकी इमानदारी ही है कानुन को मानकर चलने की उनकी प्रतिबदता ही है जिसकी वज़र से देश को टैक्स मिलता है देश की योजनाय बनती है गरिब का कल्यान होता है बरसों से यह मांग रही है कि पांच अलाख रुपिय तक की आयको इंकम ट्रैक्स से मुक्त गोशित किया जा है इतने वर्सों से की जा रही इस मांग को पुरा करने का काम हमारी सरकार ने किया है साथियों किसानों के लिए समय समय पर अलग-अलग योजनाय अलग-अलग सरकारों ने बनाई है लेकिन उपर ही सत्व के दो-तीन करोड किसानों से जादा किसान इन योजनाओं के दाएरे में आये ही नहीं अब प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी यानि जिसे पी-एम किसान योजना कहा जा रहा है उसका लाब बारा करोड से जादा उन किसानों को मिलेगा जिनके पास पांच एकर से या पांच एकर से कम भूमी है एक प्रकार से आजहाती के मात देश के इतिहास में किसानों के लिए बनी ये सबसे बड़ी योजनाँ है हमारी सरकार किसानों के लिए एक के बाद एक ठोस कदम उठा रही है पशुपालन, गौसमवर्धन, मचली पालन जैसे ग्रामीन जीवन और क्रिसी जीवन से जुड़े अहम छेत्रों का भी इस बजेट में विशेश ध्यान रखा गया है राष्ट्रिय कामधिनु आयोक और मचली पालन का अलग डिपार्टमेंट करोडों किसानों को अपनी आजीविका बढ़ाने में मदद करेगा मच्वारों की मदद करेगा हमारा ये पूरा प्रयास है कि किसान को ससक्त करके उसे वो साधन दें, संसाधन दें जिससे वो अपनी आय दोगुनी कर सके आज के निर्णयों से इस मिशन को और तेजी मिलेगी साथियों, आज भारत में अनेक खेत्रों में विकास हो रहा है नए नए प्रकार के खेत्रों में, नए नए विस्तारों में, नए नए प्रकार की योजनाओं में प्रगती हो रही है और इन छेत्रों में काम करने वाले लोगों की संक्या भी निरंतर बढ़ती जा रही हैं लेकिन असंगठित छेत्र के समीकों मद्दूरों अन और्गनाइज लेबर जिसमें घर काम करने वाले लोग हो या खेत्र मद्दूर हो या ठेले चलाने वाले लोग हो ऐसे समाज का एक बहुत बड़ा तप्का है मेरे भाई और बहनों इन मेरे बंदूरों की चिंता कभी नहीं की गई हैं उन्हें उनके नसीप पर छोड़ दिया गया हमारे देश में इनकी संख्या अन और्गनाइज लेवर के संख्या करीब परीब चालीस बयालीस करोड है उनके लिए प्रदान मंत्री स्रम योगी मांधन योजना उनके जीवन के उत्तरार्द सांस वर्ष की आयू के बाद की जिन्दकी के लिए बहुत बड़ा संबल होगी उन्हें आयुशमान भारत योजना प्रदान मंत्री जीवन योती योजना प्रदान मंत्री सुरक्षा भीमा योजना प्रदान मंत्री आवास योजना जैसी अनेक योजनाओं का लागतों मिलेगा ही बुढ़ाबे में रोज मरा की जिन्गी गुजारने के लिए पैंशन भी मिला करेगा भाई और बहनों हमारी सरकार देश के हर उस नागरिप को विकास की मुख्यधारा से जोडने का प्रयास कर रही है जो अब भी कुछ कारणों से विकास का पुरा लाप नहीं ले पाए है समाज की आखरी पंक्ति में खड़े व्यक्ति तक पहुँचने के इस प्रयास में सरकार ने गुमंतु समुदायों जैसे मदारी हैं, सपेरा हैं, बंजारा हैं, गाडिया लुहार है आदि के लिए एक वेलफेर बॉर्ड बनाने का भी फैसला किया है मुझे उमीद है कि सही पहचान होने के बाद सरकार के विकास कारियों का लाप इन समुदायों को और तेजी से मिलेगा साथियों, व्यापारी वर्क के लिए, ट्रेडर्स के लिए, कोई मंत्रालाय हो उस विचार से एक नभी व्यवस्ता का विक्सित करने की दिसामे हम आगे बड़े हैं देश के व्यापारी वर्क, ट्रेडर्स और अनेक कर्मचारियों के आवश्रक्ताओं को समगते हुए, उनकी जरूरतों को पूरा करने के लिए, डियाए पीपी को रिस्ट्रक्टर करके उसे विशेश जिम्मेदारी दी गई हैं अब ये विभाग Department for Promotion of Industries and Internal Trade के नाम से जाना जाएगा मुझे पसंदता है कि लिए अगले दसक के अंत तक की आवश्रक्ताओं को और लक्षों को धान में रखते हुए भी इस बजेट में योजनाओं को समाहित किया गया है ये बजेट गरीब को शक्ती देगा, किसान को मजबूती देगा, स्रमिकों को सनमान देगा, मिडल क्लास के सपनों को साकार करेगा, इमानदार टैक्सपेर का गवरोगान करेगा, ट्रेडर्स को ससक्त करेगा, इंफास्ट्रक्चर निर्मान को गती देगा, अर्थ व्यवस सवास मजबूत करेगा यह बजेट न्यू इंडिया के लक्षों की प्राप्ति में देश के 130 करोड लोगों को नई उर्जा देगा यह बजेट सर्वव्यापी सर्वस्पर्सी सर्वसमावेशी है सर्वोत कर्ष को समर्पित है मैं एक बार फिर हमारे मित्रा अरून जी को और और उनकी टीम को इस उत्तम बजेट के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं धन्यवाद